Hi guys, my name is Adnan Khan and welcome to my YouTube channel. So guys, आज की वीडियो में हम स्टार्ट करने वाले हैं scapula बोन के बारे में। जैसे तुम्हें पता है हमने क्लेविकल बोन अपनी कंप्लीट कर दी है, हमने उसके साइड डिटर्मिनेशन, उसके जनरल फीचर्स और अटैचमेंट कवर कर दिए हैं। अगर आपने हमारी वो वीडियो नहीं देखी तो यहाँ पर पॉपअप आ रहा होगा, उस पर क्लिक करके आप वो वीडियो भी देख सकते हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं हम आज scapula बोन के बारे में। तो सबसे पहली बात, अगर हम scapula बोन की बात करते हैं तो ये एक थिन बोन का टाइप है। जब मैंने तुम्हें क्लेविकल पढ़ाई थी तो मैंने तुमसे कहा था कि वो एक लॉन्ग बोन का टाइप है। तो देखने में कैसी होती है, फ्लैट बोन होती है। तुम्हें दिख रहा होगा ये एक फ्लैट बोन है। अब हम बात करते हैं इसके कुछ जनरल फीचर्स की, और आज की वीडियो में हम इसमें साइड डिटर्मिनेशन इसके कवर करेंगे। तो देखो जनरल फीचर जैसे कि फॉर एग्जांपल, तो ध्यान रखना जो scapula बोन है, scapula बोन के अंदर दो सरफेस होते हैं, बाकी सारी चीज़ें इसके अंदर तीन होती हैं। ये याद करने का तरीका है। दो सरफेस कौन कौन से होते हैं, ये होता है इसका डोर्सल सरफेस और ये होती है इसकी कोस्टल सरफेस। अगर मैं बात करता हूँ इसके बॉर्डर्स की, तो उसके पास तीन बॉर्डर होते हैं। This one is superior border, this one is lateral border and this one is medial border. इसके पास तीन बॉर्डर होते हैं और इसके पास तीन एंगल होते हैं। पहला angle, this is superior angle, this is inferior angle and this is lateral angle, and lateral angle is also called glenoidal angle. And इसके पास तीन प्रोसेस होते हैं। कौन कौन से प्रोसेस होते हैं? पहला, this one is triangular spinous process, ठीक है, second one is acromion process and third one is coracoid process. ये तीन प्रोसेस होते हैं। This one is coracoid process, this one is acromion process and this one is spinous process, ठीक है। ये हो गया इसका एक जनरल इंट्रोडक्शन, बोन के अंदर हमें क्या क्या पढ़ना है। तो देखो मैंने यहाँ पर लिख रखी है lines. It is a thin bone placed posterior lateral aspect. अब पोस्टीरियर लेटरल एस्पेक्ट क्या होता है, देखो जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ मैं बना रहा हूँ बॉडी का स्ट्रक्चर जनरल एक, ठीक है। ये मैंने बॉडी का बैक साइड का स्ट्रक्चर बनाया सपोज इस तरीके से। तो जो हमारी बोन प्रेजेंट होगी ये ये पोस्टीरियर मतलब पीछे की तरफ, ये बैक साइड है तो उसे क्या बोलेंगे, पोस्टीरियर एंड लेटरल एस्पेक्ट। तो यहाँ प्रेजेंट होती है हमारी ये बोन इस तरीके से, पोस्टीरियर लेटरल एस्पेक्ट में प्रेजेंट होती है of thoracic cage. And next time मैंने क्या लिखी है इसके अंदर, scapula हैज थ्री बॉर्डर। मैंने तुम्हें बताया इसके अंदर तीन बॉर्डर होते हैं, कौन कौन से, this one is medial border, this one is lateral border and this one is superior border. Three angles, superior, inferior and glenoidal angle. Three process, spinous process, acromion process and coracoid process and two surface, one is dorsal surface and one is costal surface. ठीक है, अब हम बात करने वाले हैं इसकी साइड डिटर्मिनेशन की। तो देखो आज की वीडियो में हम साइड डिटर्मिनेशन पढ़ेंगे, नेक्स्ट वीडियो में हम इसके जनरल फीचर्स पढ़ेंगे, जैसे मैंने तुम्हें बॉर्डर्स, एंगल्स वगैरह पढ़ा है वो सब कवर आउट करेंगे, और उससे नेक्स्ट वीडियो में इसके अटैचमेंट पढ़ेंगे। तो आज की वीडियो में हम साइड डिटर्मिनेशन कवर करते हैं। तो देखो एग्जामिनर क्या कहेगा हमसे कि इसका साइड डिटर्मिनेशन बताओ कि ये कौन सी साइड की बोन है। वो हमसे इस तरीके से क्वेश्चन पूछ लेगा। तो हमें करना क्या है सबसे पहले, अगर scapula है, हमें इसके बारे में कुछ नहीं पता कि हमारी बॉडी में ऐसे प्रेजेंट होगी, ऐसे प्रेजेंट होगी, ऐसे होगी या फिर ऐसे होगी, हमें कुछ नहीं पता। तो इसके लिए हमें सबसे पहले तीन पॉइंट याद करने हैं, बस तीन पॉइंट में इसका साइड डिटर्मिनेशन फिनिश हो जाता है। फर्स्ट पॉइंट क्या है, तो देखो यहाँ पर क्या लिखा है, the lateral angle is large and bear glenoid cavity. तो जो इसका लेटरल एंगल होगा वो लार्ज होगा, दिख रहा है यहाँ पर लेटरल एंगल इसका थोड़ा लार्ज है और ये क्या कर रहा है, ग्लेनॉइड कैविटी को कर रहा है, और it should be laterally oriented. मतलब अगर जैसे हमारी बॉडी है तो ये जो ग्लेनोइडल एंगल होगा इसका लेटरल होगा। अब ये इस तरीके से भी लेटरल हो सकता है और ये इस तरीके से भी हो सकता है लेटरल, ये इस तरीके से भी लेटरल हो सकता है और ये इस तरीके से भी लेटरल हो सकता है। तो अभी हमें इसका साइड डिटर्मिनेशन पता नहीं चला, ठीक है, सिर्फ एक पॉइंट कवर हुआ है, जो ग्लेनोइडल एंगल है वो लेटरली होगा, ठीक है ना। तो दूसरा पॉइंट पढ़ते हैं इसके अंदर हम, the dorsal surface is convex and divided by triangular spine into supraspinous and infraspinous fossa. तो देखो इसने ये बात बोली है जिसका डोर्सल सरफेस होगा, this one is dorsal surface, dorsal surface is divided by a triangular spinous, this is triangular spinous which divided into supraspinous fossa and infraspinous fossa. तो बेसिकली क्या करता है, जो डोर्सल सरफेस होती है ये भी दो सरफेस में डिवाइड हो जाती है, एक सुप्रास्पाइनस में और एक इंफ्रास्पाइनस में। तो इसकी जो डोर्सल सरफेस होगी शुड बी डोर्सली ओरिएंटेड, मतलब इस तरीके से होगी हमारी बॉडी में प्रेजेंट, इस तरीके से नहीं होगी। जो थोरेसिक केज है उसके ऊपर इस तरीके से प्रेजेंट होगी। अब ऐसे भी हो सकती है, ऐसे भी हो सकती है। एक तो हमें लेटरली पता चल गया और एक हमें ये पता चल गया डोर्सली होता है। अब तीसरा पॉइंट पढ़ते हैं, the thickest lateral border runs from the glenoidal cavity above to the inferior angle below. इसका मतलब है जो लेटरल बॉर्डर है, लेटरल बॉर्डर जो होगा वो थिक होगा। देखो ये तो इस तरीके से हो सकती थी प्रेजेंट, अगर हम मतलब सोचते हैं कि ये इस टाइप इस तरफ प्रेजेंट होगी तो इस तरीके से हो सकती है, और अगर हम सोचेंगे लेटरल बॉर्डर इस तरीके से, मतलब, मतलब इस तरीके से सोच सकते हैं हम, this is left side, this is right side. अगर ये राइट साइड की हुई तो इस तरीके से यहाँ पर लेटरल बॉर्डर होगा। अगर मैं सोचता हूँ ये बोन लेफ्ट साइड की है तो लेटरल बॉर्डर इधर आएगा, लेकिन लेफ्ट साइड की क्यों नहीं हो सकती, क्योंकि हमें पता है कि जो डोर्सल सरफेस है वो डोर्सली ओरिएंटेड होना चाहिए, ठीक है, कोस्टल सरफेस डोर्सल सरफेस की तरफ नहीं आना चाहिए, तो इसलिए हमने डोर्सल सरफेस को डोर्सली ओरिएंटेड कर दिया। अब लेटरल बॉर्डर यहाँ आ रहा है और लेटरल बॉर्डर इस तरीके से करेंगे तो यहाँ आ रहा है, तो ये लेफ्ट की होनी चाहिए, राइट की होनी चाहिए। तो इसमें बोला है जो थिकेस्ट लेटरल बॉर्डर है वो ग्लिनोइडल कैविटी अबव, मतलब उसके ऊपर क्या होनी चाहिए, ग्लिनोइडल कैविटी होनी चाहिए, और वो ग्लिनोइडल कैविटी से रन करता हुआ इंफीरियर एंगल की तरफ आएगा नीचे बिलो, मतलब ग्लिनोइडल कैविटी ऊपर और इंफीरियर एंगल नीचे। तो this bone should be of right side. तो ये बोन इस तरीके से कैसे हो जाएगी, हमारी राइट साइड हो जाएगी। हम दोबारा से इसको कवर करने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट हमने पढ़ा, जो लेटरल एंगल है वो थोड़ा बड़ा होगा और उसके पास ग्लिनोइडल कैविटी होगी, जैसे ये रहा, ये रही, ठीक है। Glenoidal cavity should be laterally oriented, हमने ये पढ़ लिया। सेकंड ऑप्शन हमने पढ़ा था इसके अंदर, जो डोर्सल सरफेस है should be dorsally oriented which divided the dorsal surface into supraspinous fossae and infraspinous fossae, ये पढ़ लिया था हमने। तीसरी चीज़ क्या पढ़ी इसके अंदर हमने, the thickest border should be laterally oriented and it's above glenoidal cavity and below inferior angle, ठीक है, समझ आई बात। तो इसलिए ये हमारी बोन होगी राइट साइड की। तो तुम्हें समझ में आया इसका साइड डिटर्मिनेशन। तो साइड डिटर्मिनेशन में सिर्फ इतना ही। इसके नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे इसके कुछ जनरल फीचर्स के बारे में। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, अपनी प्रॉब्लम मुझसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें। मेरे चैनल पर अभी विजिट किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। Okay, thank you so much.